हटेलो एबरीबन हमारी तीन एप है बुशन साइंस प्लस पहली एप जिसमें हम इडिकल, फार्मसी और नर्सिंग के विडियो लेक्शर सट्डि मेडर प्रोवाइड करते हैं। दूसरी हमारी एप है बुशन साइंस नीट जिसमें हम नीट रिलेटेड वीडियो लेक्चर्स, लाइव क्लासेश और स्टडिमेटर प्रवाइड करते हैं और तीसरी हमारी एप है बुशन साइंस एक्जाम जिसमें हम वेलियस एक्जाम्स की टेस्ट सीरिस प्रवाइड करते अचानक दर्वाजे की घंटी बचती है। विद्यार्थियों, आप भी रवी की ही तरह इसके बारे में और कुछ जानने के लिए ललाईत होंगे। अतह, आज हम गतिमान आवेश और चुमक्त्व के बारे में पता लगाएंगे। इस पाठ के अंत में आप निमन करने में सक्षम हो जाएंगे। एंपियर का परिपथिय नियम परिभाशित करना। परिनालिका तता टौराइट को परिभाशित करना। दोसमनांतर विद्युधारा वाही चालकों के बीच बल का मुल्यांकन करना। आयताकार विद्युधारा पाश पर बल आघून की गढ़ना करना। परिक्रमी इलेक्ट्रॉन का चुम्बकी द्विधुव आघून की गढ़ना करना। चलकुंडली ग्याल्वेनो मीटर की व्याख्या करना, ग्याल्वेनो से एमीटर और वोल्ट मीटर में बदलना. एम्पियर का परिपथिय नियम बताता है कि पाश के माध्यम से गुजरने वाली विद्युधारा बंद पाश के चारो और चुम्बकिय शेत्र को समाकलित करता है. यह बताता है कि किसी बंद पत के अनुदिश चुम्बकिय शेत्र बी का समाकलन प्रिष्ट से प्रवाहित होने वाली कुल विद्युधारा आई के म्यूशून्य गुना होती है. गड़तिय रूप से इसे बंद समाकलन बी डॉट डील बराबर म्यूशून्य आई द्वारा प्रदर्शित किया जाता है. विद्युधारा विन्यास की चुम्बकिय शेत्र की गड़ना के लिए यह साधारन तरीका है जिसकी उच्च सम्मिती है. अनन्त विद्युध धारवाही तार पर चुम्बकिय शेत्र हमें तार से आरदूरी पर चुम्बकिय शेत्र की गड़ना करनी है. सम्मेति द्वारा पाश के सभी बिंदुओं पर चुम्बकिय शेत्र B का परिमार समान है और किसी बिंदु पर इसकी दिशा वृत के अनुदिश लंबवत है वृत्ताकार पाश के चारो ओर चुम्बकिय शेत्र B का प्रिष्ठ समाकलन B और 2πR के बराबर दिया हुआ है एंपियर के परिपतिय नियम के अनुसार B.DL का बंद समाकलन μ.0i होता है उपर के दो समी करणों से हम पाते हैं कि B बराबर μ.0i बटे 2πR उदाहरण विद्य धारवाही चालक के कारण चुम्बकिय शेत्र पर एक उदाहरण लेते हैं एक लंबा सीधा चालक 120 एंपियर विद्य धारा का वहन करता है चालक से कितनी दूरी पर चुम्बकिय शेत्र के प्रभाव से विद्य धारा 0.8 गुणे 10 घातांग घटा 4 टेसला के बराबर होगी चलिए इसका हल देखते हैं यहाँ दिये हुए मान है आई बराबर 120 एंपियर बी बराबर 0.8 गुणे 10 घातांग घटा 4 टेसला म्यू शून्य बराबर 4 पाई गुणे 10 घातांग घटा 7 SI यूनिट हम जानते हैं बी बराबर म्यू शून्य आई बटे 2 पाई ए समीकरण में मानों को प्रतिस्थापित करने पर हम पाते हैं कि ए बराबर 0.3 मीटर यहाँ चालक से 0.3 मीटर की दुई पर चुम्बकिये शेत्र उत्पन्न होता है जब 0.8 गुड़े 10 घातांग रिण 4 टेसला के बराबर विद्धुधारा होती है परिनालिका परिनालिका विद्धुधारावाही तार है जो दक्षण वृत्ताकार बेलन के सतह के चारो और लिप्टा होता है एक लंबी परिनालिका के भीतर चुम्बकिये शेत्र को प्राप्त करने के लिए हम एक आयताकार पाश ABCD के बारे में विचार करते हैं रेखा खंड AB, लंबाई L, परिनालिका के अक्ष के समानांतर है किसी भी आयताकार पत ABCD के लिए समाकलन चार समाकलनों से बनता है जिनमें प्रत्येक में एक रेखा खंड होता है इससे हमें प्राप्त होता है B.DL का बंद समाकलन बराबर B.DL का A से B तक का समाकलन यह B.L के बराबर होता है M.P.R के परिपतिय नियम के अनुसार B.DL का बंद समाकलन बराबर μ.0 N.I.L जहां L लंबाई के प्रती इकाई फेरों की संख्या है उप्रियुक्त दो समी करोणों से हम पाते हैं B.B बराबर μ.0 N.I. टोराइड डोनट आकरती के क्रोड के चारो और विद्धु धारावाही तार से लपेटा हुआ होता है एक आदश टोराइड में तार को सटा सटा कर लपेटा जाता है ताकि चुम्बकिये शेत्र पूरी डोनट से बाहा शेत्र में सिमित रहे सम्मिती द्वारा किसी चुम्बकिये शेत्र B का परिडाम आर्त्रिज्जा वाले किसी वृत्ति के सभी बिंदुओं और निर्देशित स्पर्ष जाके रूप में वृत्ति के किसी बिंदु पर समान होता है। इस प्रकार वृत्ताकार पाश के चारो ओर चुम्बकिये शेत्र का समाकलन B और दो पाई R के बराबर होता है। MPR के परिपथिये नियम के अनुसार B.DL का बंद समाकलन बराबर μुश्यून एन आई जहां N फेरों की कुलसंख्या है। उपर की दो समीकरणों से हम पाते हैं B बराबर μुश्यून एन आई बटे 2 पाई R. समनांतर विद्धुधाराओं से उत्पन्य चुम्बकिये शेत्र यह समान दिशाओं में दो समनांतर चालकों की विद्धुधारा के कारण संयुक्त चुम्बकिये शेत्र को प्रस्तुत करता है। चुम्बकिये शेत्र का यह प्रतिमान दो चालकों के बीच आकरशन का सूचक है। दो समनांतर धारावाही चालक के बीच का बल हम विचार करते हैं कि लंबे, सीधे और समनांतर तार के दो टुकडे आर दूरी पर हैं और विप्रीद दिशा में आई एक और आई दो विद्धुधारा का वहन करते हैं। तार एक विद्धुधारा आई एक का वहन करते हैं और तार एक तक सभी बिंदुओं पर चुम्बकिये शेत्र बीवन स्थापित करते हैं। यह चुम्बकिये शेत्र तार दो के उर्ध्व गामी अभी लंबवत निर्देशित करता है और इसका परिमाण म्यू型 आई एक बटे दो पाई आर के बराबर है। तार एक के कारण तार दो पर चुम्ब के शेत्र का परिडाम म्यूशून्य I1, I2L बटे 2πR द्वारा दिया जा सकता है। तार दो द्वारा उत्पन्य चुम्ब के शेत्र के कारण तार एक बराबर और विपरीत बल F12 पर लगाता है। F21 बराबर रिण F12 फल स्वरूप तारों के बीच लगने वाले बल प्रतिकारक हैं। दो तारों के बीच समान दिशाओं में विद्धुधाराओं के होने की स्थिती में तारों के बीच लगने वाले बल विपरीत हैं और आकरशित होते हैं। एक एमपियर हम जानते हैं कि F बराबर μू शून्य बटे दो पाई गुणे आऑ एक आएदो बटे आर जब आई एक बराबर आई दो बराबर एक एमपियर और आर बराबर एक मीटर तब F का मान बराबर दो गुणे दस पर घातांक रिंड साथ न्यूटन प्रति मीटर। और निर्वात में एक मीटर अलग है, तो इस्ते चालक की प्रती मीटर लंबाई पर दो गुणे दस पर घात आंक, रिन सात न्यूटन बल प्रती चालक पर अनुभव होता है. विद्धुद्धारा पाश पर बल आघुण हम एक विद्धुद्धारा वाही आयताकार पाश PQRS के बारे में विचार करते हैं, जिसकी A और B भुजाएं, वाहा एक समान चुम्बकिये शेत्र B में स्थापित है. सतह पर अधो लंब B के साथ थीटा कोन बनाता है? जब विद्धुद्धारा आई पाश से होकर गुजरती है, तो प्रत्येक सरलखंड बल का अनभव करता है. बल F1 और F3 के समान परिमाण है. उनकी दिशाएं विपरीत और समरेख हैं. अतह इन बलों के कारण नेट बल और आघुर्ण शूने हैं. बल F2 और F4 परिमाण और विपरीत दिशा में समान है. अतह वे कोई विशुद्ध बल उत्पन नहीं करते हैं. हलाकि दोनों बल संरेख नहीं हैं. वे बल लगाकर पाश पर आघुर्ण उत्पन करते हैं, जिससे बल और उत्तोलक के गुणन के बराबर परिमाण उत्पन हो करण को इस प्रकार लिखा जा सकता है. टाव बराबर Mb sinθ जहां M चुम्बकिये द्विध्रूफ सम्वेक का परिमाण है. टाव बराबर M और B का वेक्टर गुणन फल. विध्युद्धारा पाश चुम्बकिये द्विध्रूफ विध्युद्धारा आई के वाहक किसी वृत्ताकार विध्युद्धारा पाश पर चुम्बकिये द्विध्रूफ आगुण M और शेत्र फल A है. तो दिया हुआ है कि M बराबर शेत्र A और R कैप का गुणन फल. M की दिशा दक्षण हस्त अंगुष्ठ नियम द्वारा दिया हुआ है. दक्षण हस्त अंगुष्ठ नियम बताता है कि विध्युद्धारा की दिशा दाहिने हाथ की चार मुडी हुई उंगलियों की ओर निर्देशित करती है. तो फैला हुआ अंगुठा चुम्बकिये आगुण की दिशा को निर्देशित करता है. परिक्रमी इलेक्ट्रॉन का चुम्बकिये द्विध्रोफ इलेक्ट्रॉन की कक्षिये गती से उत्पन होने वाला चुम्बकिये आगुण दिया हुआ है. EVR बटे दो. इस चुम्बकिये आगुण की दिशा सतह पर लंबवत पड़ती है. यदि ME इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान है, एक परिक्रमी इलेक्ट्रॉन की परिमार के साथ क 2ME गुणे L. रिडात्मक दिशा बताती है कि दो साधिश विपरीद दिशा में है. घुण चुम्बकिये अनुपात. म्यू बटे L बराबर E बटे 2ME. एक इलेक्ट्रॉन के लिए इसका मान 8.8 गुणे 10 पर घातांक 10 कुलम प्रती किलोग्राम है. बोर मैगनेटॉन. म्यू और 9.27 कुडे 10 पर घातांक 24 एटियम वर्क के बराबर है. चल कुंडली गैल्वेनोमीटर गैल्वेनोमीटर एक यंत्र है जिसका उप्योग, एमीटर और वोल्ट मीटर दोनों के बनाने में होता है. यह उस सिद्धान्त पर काम करता है, जिसमें एक समान चुम्बकिये शेत्र में विद्युधारवाहिक कुंडली को लटका कर घूर्णन महसूस किया जाता है, और लटकती हुई कमानी को मरोड कर प्राप्त संचित आघूर्ण को संतुलित करता है. ग्यालवनोमीटर एक यंत्र है, जिसे किसी बेलनाकार नर्म लोह क्रोड पर कई फेरों में लपेटे हुए चालकतार से बनाया जाता है. इसे कमानी से लटकाया जाता है, और माप के लिए इसमें वाहक विद्युद्धारा आई होती है. धुरूफ के टुकडे बेलनाकार होते हैं, ताकि कुंडली चुम्बकिये शेत्र में परिक्रमण कर सके, जिससे सभी जगे त्रिजबल हो. यह त्रिजबल तै करता है कि विक्षेपित आगुण, विद्युद्धारा का समानुपाती और सर्वदा अचर हो. चल कुंडली गैल्वनोमीटर का मानदंड किसी गैल्वनोमीटर के लिए अविचल विक्षेपण दिया हुआ है. यहां N कुंडली के फेरों की संख्या है. A कुंडली का शेत्रफल है और K कुंडली का एंठन नियतांक है. गैल्वनोमीटर द्वारा जब इकाई विद्युद्धारा प्रवाहित कर इसमें विक्षेपण उत्पन्य कराया जाता है, तो इसका वर्णन गैल्वनोमीटर की वोल्टेज ग्राहता के रूप में किया जाता है. विद्युद्धारा ग्राहता फाई बटे आई के बराबर होती है, जो एन्बीए बटे के के बराबर होता है. गैल्वनोमीटर द्वारा जब इसके अनुदिश इकाई वोल्टेज प्रवाहित कर इसमें विक्षेपण उत्पन्य कराया जाता है, तो इसका वर्णन गैल्वनोमीटर की विद्युद्धारा ग्राहता के रूप में किया जाता है. वोल्टेज ग्राहता फाई बटे वी के बराबर होती है, जो एन्बी ए आई बटे के वी के बराबर होता है. गैल्वनोमीटर से एमिटर में परिवर्थन किसी परिपत में विद्युद्धारा के माब के लिए एमिटर को आवश्यक रूप से परिपत के श्रेड़ी क्रम में स्थापित किया जाता है, ताकि इससे गुजरने वाली विद्युद्धारा को मापा जा सके. गैलवेनोमीटर के करम को विस्तरित किया जा सकता है और इसके साथ ही गैलवेनोमीटर के सामानांतर निमन प्रतिरोधी S जोड़ कर समतुलि प्रतिरोध कम किया जा सकता है प्रतिरोध S शंट कहलाता है गैल्विलमीटर और समानांतर प्रतिरोध संयोजन एमीटर कहलाता है V बराबर Ig और G का गुणनफल या V बराबर Is और S का गुणनफल दोनों समी करणों को समान करने पर हम पाते हैं S बराबर Ig बटे Is गुणनफल हम जानते हैं कि I बराबर IG धन IS, यहां S का मान बराबर IG बटे I, रिण, IG गुणे G S के इस मान से Emitr, व्रिहत, विद्धुधारा I तक और निम्न विद्धुधारा मापने में सक्षम होता है Galvanometer से Voltmeter में परिवर्तन किसी परिपत में दिये गए उपखंड के अनुदिश विभिन विभव के माप के लिए Voltmeter को विद्धुधारा के उन उपखंडों के साथ समनान तर जोड़ा जाता है इस परिसर को विस्तरित किया जा सकता है और Galvanometer के साथ एक श्रेणी क्रम प्रतिरोधी आर को जोड़ कर समतुल्य प्रतिरोध बढ़ाया जा सकता है Galvanometer और श्रेणी क्रम प्रतिरोधी संयोजन Voltmeter कहलाता है परिपत पर ओम का नियम लागू करने पर हम पाते हैं वी बटे RS धनजी बराबर IG इसे निमन तरीके से भी लिखा जा सकता है RS बराबर वी बटे IG रिण जी RS को Galvanometer के श्रेणी क्रम में इस क्रम में जोड़ा जाता है ताकि इसका उप्योग Voltmeter के रूप में हो Voltmeter का उच्छ प्रतिरोध RS धनजी है क्या आप जानते हैं परिनालिका कुंजी का उप्योग किसी यंत्र को नियंत्रित करने में होता है यह व्युद्धुत चुम्बकी उर्जा का उप्योग करता है ताकि व्युद्धुत उर्जा को यंत्रिक उर्जा में परिवर्तित किया जा सके स्थापन और नियंतरन प्रणाली में गैलवनुमीटर प्रक्रिया के लिए आधुनिक उप्योग है परिनालिका का उप्योग स्वचालित, गियर बॉक्स, सिलेक्टर्स, पेट्रोल कैप लॉकिंग, कमपन इंजन समन्वा योजन और सुरक्षा प्रणाली के समाकलन के लिए होता है सारांज आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संशेप में दोहराए एंपियर का परिपथिय नियम बताता है कि पाश के माध्यम से गुजरने वाली विद्धुधारा बंद पाश के चारो और चुम्बकिय शेत्र को समाकलित करता है एक परिनालिका दक्षण वृत्य बेलन की सतह के चारो ओर विद्धुधारवाही तार के चारो ओर लपेटा होता है तुराइड डोनट आकरती के क्रोड के चारो ओर विद्धुधारवाही तार से लिप्टा हुआ होता है दो चालक तारों में जब विद्युद्धारा समान दिशाओं में होती है तारों के बीच के बल में आकरशन होता है एक एंपियर वविद्युधारा है जो अनंत लंबाई के दो सामानांतर चालकों में प्रतेक से होकर गुजरती है और निर्वात में एक मीटर अलग है तो इससे चालक के प्रती मीटर लंबाई पर दो गुणे दस से बढ़कर घातांग रिन साथ न्यूटन बल प्रती चालक पर अनभव होता है दक्षण हस्त अंगुष्ठ नियम बताता है कि विद्युधारा की दिशा दाहिने हाथ की चार मुड़े हुई अंगलियों की ओर निर्देशित करती है तो फैला हुआ अंगुठा चुम्ब की द्विध्रुव आगुण की दिशा को निर्देशित करता है चल कुंडली गैलवनमीटर उसे धांत पर काम करता है जिसमें एक समान चुम्ब की चेतर में विद्धारावाहि कुंडली को लटका कर घुणन महसूस किया जाता है जो लटकती हुई कमानी को मरोड कर प्राप्त संचित आगुण को संतुलित करता है गैलवनमीटर की वो और श्रेणी करम प्रतिरोधी संयोजन वोल्ट मीटर कहलाता है